हलो स्टुडन्ट्स, वैलकम बेंग टुदी क्लास इन अवर लाश्ट लेक्चेर, वी हो डिसकस अब आओट धी डिफरन ट्टैप ओव दी मैइक्रो ओरकेनिजन माइक्रो ओरकेनिजनने अलग अलग ग्रूप विसे आपने लाश्ट लेक्चेर माल डिसकस करियो तो बेक्टेरिया, वाइरसिस, प्रोटोजुआ, फंगी, आल्गी इब जाना स्ट्रोक्चर के वाओ यहने एना विसे आपने डिसकस कई रूदू ओके सो नेक्स्ट टोपिक सो चे बर्गीस मेन्यूल ओफ सिस्टेमेटिक बेक्टेरियोलोजी तम्हें माइक्रोबायोलोजिस्ट छो तो तमने बेक्टेरियोलोजी नी आजे बर्गीस मेन्यूल चेही सू छेही कबर होवी चो यहें, एना विसे बेजिक इन्फोर्मेशन अहीं आपने डिसकस करी सू ऊके, सो बर्गीस मेन्यूल is स्टांडर्ड रेफ्रेंस बुक for the identification and characterization of bacteria एक स्टांडर्ड रेफ्रेंस बुक चेहेें ना माटेनी बेक्टेरियानू identification करभू ओई अथ्वा तो यहने characterize करभू ओई एना माटेनी एक स्टांडर्ड बुक छे जहेमा आपने डिक्सनरी होई डिक्सनरी मा अलग अलग बधाना स्पेलिंग आपे लाऊई टेलीफोन डिक्सनरी छे तो बधाना अलग अलग फोन नम्बर आपे लाजे एवी रीते अया बर्गीस मेनियूल सुचे तो एक स्टान्डर्ड रेफ्रेंस बुक छे जेने अंदर बद्दाज बेक्टेरिया विशेनी माहीती स्टोर करेली छे ओके माँ कई रिते आग लासिफिकेशन करुँ बेक्टेरियानु इब धी इन्फोर्मेशन पॉन बर्गीस मेन्यूल माथी मर्षे ओके सो बेजिकली इट इस ब्दाज बुक फोर दी आइडेंटिफिकेशन एड केरेक्टराइजेशन ओफ बेक्टेरिया ओके नाउ बर्गीस मेन्यूल माँ बेक्टेरियान जे आखु छे बेक्टेरियाना बदा ग्रूप छे इबदा ने चार डिवीजन माँ डिवाइड करेला छे अलग अलग चार डिवीजन माँ बेक्टेरियाने डिवाइड करेला छे सो फर्स्ट डिविजन सु छे तोके फिर्मी क्यूट फर्मी क्यूट फर्मी क्यूट नू नाम नो मिनिंग सु थाई तोके फर्म नो मिनिंग थाई थीक अथवा तो स्ट्रोंग Firm नो मिनिंग छे थीक अथवा स्ट्रोंग औने cute नो मिनिंग थाई skin basically cute नो मिनिंग skin थाई पण यहां आपने बेक्टेरिया विशे वाद करिये छे बेक्टेरियाना रिगार्डिंग सु मतलब थासे तो बेक्टेरियानु सवथी आउटर लेयर कई उछे यहने केवाई cute ओके बेक्टेरिया मा आउटर लेयर कई वोई cell wall फिर Firmicute मिन्स थीक और स्ट्रोंग जेनुद cell wall होई थीक cell wall वाराज यह काई पन बेक्टेरिया चे इफर्मिक्ट डिविजन मा आउशे ओके ऐग्साम्पल गई ँछे फर्मिक्ट ग्रूप मा बेक्टेरिया आउशा फोरेग्साम्पल ग्राम पोजिट्यूँद बेक्टेरिया के जे ना blood थीक energ अलिविक और प्रेजन्ट वो वां मा लेक्टेरिया ग्राम पोजिटिव बेक्टेरिया के मा उसे फर्मीक्यूट मा, okay? चो धी ग्राम पोजिटिव बेक्टेरिया पोजेज इस धी थीकर सेल ओल दू तु धी हायर कॉंटेंट ओफ पेप्टीडोग्लाइकन, okay? वजार यह मांट मा, पेप्टीडोग्लाइकन प्रेजन्ट होई चे ग्राम पोजिटिव बेक्टेरिया मा उनना लिजे एनी सेल ओल चाड़ी हो से, okay? नाओ, नेक्स्ट सेकंड डिविजन छे, ग्रेसिली क्यूट, okay? ग्रेसिली क्यूट मीन्स के एबा बेक्टेरिया के जेनी सेल ओल थीन चे, पतली होई, okay? अनुँ एक्जाम्पल्स होई आशे, ग्राम नेकेटिव बेक्टेरिया, ग्राम नेकेटिव बेक्टेरिया मा असेल ओल एकदम थीन होई छे, okay? thinner cell wall due to the lesser content of peptidoglycan peptidoglycan content अच्छु होसे ग्राम नेगेटिव बेक्टेरिया मैं यहना लिजे यहनी cell wall thin होसे ओके बे डिविजन थिया केना आधारे आब बदा डिविजन छे cell wall content ना आधारे ओके cell wall ना आधारे थर्ड डिविजन छे Teneri cute Teneri ना मिनिंग छे tender और fragile fragile ले भी cell wall present होए याथ भा तो cell wall absent होए यहा बेक्टेरिया ही आउसे Teneri cute मा ओके तो इस डिविजन इंक्लूद सी mycoplasma Teneri cute group मा के बेक्टेरिया इंक्लूद थासे mycoplasma which are lacking the cell wall and more fragile and tender to external environment यहा बेक्टेरिया के जे cell wall present ना थी एटले यी बारना environment थी एकदम fragile tender छे डारेक्ली अफ्यक्त थाई जाई बारना environment थी एने environment ना लिधे एनी अंदर पन changes आभी सोख केमके cell wall absent छे शो बेक्टेरिया जेट लेक्स थी cell wall बेक्टेरिया पन गणा बदा छे बनेली cell wall present होई ओके बट अमुक exception पन होई ओके सो एवा खणा बदा exceptions छे बेक्टेरिया मा के जेनी अंदर peptidoglycan नी बनेली cell wall present ना होई बिजागोई content नी बनेली cell wall होई तो एवा बेक्टेरिया ने आप fourth group मा include करवा मा आवे चे मेंडोसी क्यूट मां so for example of the मेंडोसी क्यूट आर दी आर्कियो बेक्टेरिया ओके आर्कियो बेक्टेरिया चे इमेंडोसी क्यूट ग्रूप मां होई चे के उस cell wall is different due to the presence of pseudopeptidoglycan और the pseudomurine आणि cell wall छे इस स्वीडो पेप्टेरियो ग्लाइकन नी बनेली असे अथवा तो स्वीडो urine नी बनेली असे पेप्टेरियो ग्लाइकन करता cell wall ने अलग छे so they are included into the मेंडोसी क्यूट ग्रूप so these are the main four division के जह मां बेक्टेरिया ने divided करेला चे बर्गिस मेन्योल ने अंदर ओके बर्गिस मेन्योल मां बेक्टेरिया ने अचार अलग अलग division मां डिवाइड करेला चे बेजीकली कोई पर तम ने पुछे के बर्गिस मेनियूल सूछे तो इनो आंसर सूछा से बर्गिस मेनियूल इस दी स्टान्डर रेफरेंस बूक फोर दी अइडेन्टिफिकेशन और केरेक्टराइजेशन ओफ दी बेक्टेरिया बेक्टेरिया माटे ने आखी डिक्स नरी छे अने एमा बेक्टेरिया ने अलग अलग चार डिविजन मा डिवाइड करे ला छे केना आधार है तो के सेल बोलना आधार फर्मीक्यूट, ग्रेसिलीक्यूट, टेनरीक्यूट, एन मेंडोसीक्यूट अचार डिविजन मां डिवाइट करेला छे clear? So this was all about the Burgis Manual of Systematic Bacteriology Now the next point is the distribution of microorganisms in nature Okay, occurrence and habitat microorganism nature मां क्यां-क्यां प्रेजन ओई Okay, ये ना विशे आपने यां डिसकास करीशू So microorganisms are found everywhere in the nature Okay, first was the issue of everywhere in nature Nature मां दरेक जग्याए microorganisms present छे Okay, so they are the most widely distributed living organism on the earth Southie वधारे distributed, okay, Southie वधारे location उपर प्रेजन ओई एवु कोई living organism छे, तो इसू छे microorganisms Okay, अर्स उपर प्रुथवी उपर बधीच जग्याए microorganisms प्रेजन छे Okay, now there are so many microorganisms present in our body आपना बोडी नी अंदर पन गणाब बधा microorganism present छे के जे बोडी मां अंदर जे नुँ रेसिडेंशल एड्रेस छे Okay, के बोडी नी अंदर जे प्रेजन अचे एवा ट्रिलियांस ओफ माइक्रो ओर्गेनिसम्स छे And they are known as the normal flora of our body Human body नी अंदर जे काई पन microorganisms present होई Okay, एज रेसिडेंशल microorganism के बोडी मां नुर्मली प्रेजन्ट होई अचे Okay, disease वोगते कोई microorganism एंटर थाई नी disease थाई एवा microorganism नहीं बर्ट जे नॉर्मल कंडिशन मां बेड वर्डी नी अंदर प्रेजन्ट छे एवा microorganisms ने सुके वाई तो नॉर्मल flora of our body Okay, नाउ आ फ्लोरा वर्ड सुचे तो के जनरली प्लांट माटे यूस थाई अने फ्लोरा अने फ्यू नाइवी बे अलगलग डिविजन होई चे ऊके माईक्र ओर्ड सॉरी लीविंग ओर्डी नीजम नहीं आपने आगर डिस्कस कहिरू तो फ्लोरा नो मिनिंग्स होँ थाई प्लांट कम्यूनिटी ना जरकाई पन और्गेनिजम छे येना माटे फ्लोरा वर्ड यूज थाई छे औने फ्यूना वर्ड छे इनिमल कम्यूनिटी ना और्गेनिजम माटे यूज थाई बट अईया बेक्टेरिया छे एमा सेल वोल प्रेजन्ट होई छे बेक्टेरिया मा अने प्लांट मा पन सेल वोल प्रेजन्ट होई छे सो सेल वोल बेजने मा प्रेजन्ट छे ना अधार एव कई सकाई कि एनिमल करता प्लांट नी नजीक छे Bacteria are considered more near to the plant than the animal Animal करता plant नी वदार एनोजिक छे Bacteria So they are considered as the flora Flora मा एने include करवा मा आवे छे अने microbial community माटे पन घणी वकत flora वर्ड यूज थाई छे So body नी अंदर जे normal condition मा प्रेजन्ट हो एवा Microorganism ने normal flora तरीके पडखवा मा आवे छे Now microorganisms are only present on the earth Earth उपर बद्धी चग्या है microorganism present छे So क्या क्या present छे They are found in skin Skin उपर present असे Aपने human body नी बात करी तो Hair Hair मा present होई Turtur Intestinal area Fecal matter Also Okay आप बद्धी जग्या है microorganism present छे human body Okay intestine मा present होई छे skin उपर अच्छी मोड़ा मा अंदर पन Microorganism present होई छे So they are present in so many places in human body Now Earth उपर क्या present होई They are found in the coast of the earth Depth of the ocean Okay earth नी जए उपर न एरिया छे एडले के ज़मिन नो एरिया छे ज़मिन उपर प्रेजन्ट होई Depth of the ocean Ocean नी अंदर अधरिया मा पन प्रेजन्ट होई छे Microorganism नी उपर पन प्रेजन्ट है Microorganism in lakes, rivers, in air Okay air मा प्रेजन्ट होई Ice lands of the polar region Ice वाड़ा आखा Okay बरफ आच्छा दित प्रजेस होई तो एमा पन Microorganism प्रेजन्ट होई छे Okay इन लावा ओफ दी वलकेनों लावा जवाडा मुखी मा पन Microorganism प्रेजन्ट होई गी Okay एतला high temperature मा पन In fire of the furnace Fire मा अंदर पन Microorganisms प्रेजन्ट होई छे Okay इन इवन इन Extremely acidic mind drainage Okay extremely acidic Condition छे Okay drainage mind छे एनी अंदर पन प्रेजन्ट होई छे Microorganism Extremely acidic environment होई तो पन Microorganism त्याँ प्रेजन्ट होई Okay Now Germin उपर प्रेजन्ट होई छे Microorganism Germin उपर पन दरेक जग्याँ प्रेजन्ट होई In forest Okay green pastures Green जे घास ना प्रदेस होई एमा प्रेजन्ट होई छे In decaying plants Okay कोई plants सर्वा मा पाटे पन Microorganism प्रेजन्ट होई छे Decomposing matter of the human and animal Okay कोई human animal excretion छे तो एमा पन Microorganism प्रेजन्ट होई Okay So they are Reports postulating the possibility of the microbial life In the head of the comets And other space Okay अहीं अर्थ उपर अज Microorganism प्रेजन्ट छे एव नथी जरूरी ओके अर्थ नी बार पन Comets मा के आउटर स्पेस मा पन Microorganism प्रेजन्ट होई सके Okay So in salt आपने सु कही सके Okay Microorganisms are omnipresent दरेक जग्या है Microorganism present छे So इनुँ location कोई पन कही न सके Everywhere Microorganisms are present Okay In all grades of the temperature Gum में ते temperature होई Okay Extremely high temperature Extremely low temperature तो पर Microorganism थेया प्रेजन्ट हसे In all ranges of pH Okay EGDAM MESIDIC pH होई EGDAM BASIC pH होई कोई पन pH होई तो यहाँ पन Microorganism प्रेजन्ट होई सके Okay In all type of the habitats Whatever it is Okay Aerobic habitat छे Enerobic छे Bद्धी कंडिशन मा Microorganism प्रेजन्ट हसे So They are in habitat Of this plant Even before mankind Okay आपनी पेलाना Microorganism चे या प्लानेट उपर अस्तित्व धर आवे छे Okay आपनो बोन थे Animal, plant इबधानों अस्तित्व मा आई वा एनी पेलाना Microorganism चे या अर्थ उपर आवेला छे Okay So it is right to say That after good Only microbes are there Which are omnipresent on the earth Okay आपने उख़ी सक्किये के भगवान बदी जग्या है प्रेजन्ट चे नी पछी Microorganism अर्थ उपर दरेक जग्या है प्रेजन्ट चे Okay And their presence Is always feel आपने नी प्रेजन्ट पौन आपने फिल था याच्छे ओके दरेक जग्या है Microorganisms प्रेजन्ट चे अपने फूड लेए चे तो फूड माँ पौन Microorganisms प्रेजन्ट है Okay So omnipresent दरेक जग्या है Microorganisms प्रेजन्ट चे So Lewis Pasturehead Said that Never underestimate The power of microbes Okay Microorganisms ना पावर ने क्या रही Underestimate नहीं करवानो यह लूइस पास चरे किदू छे के बद्धी जग्या है प्रेजन्ट चे औने यहनी आरे जो आपने सारी रिते वोग करता आउड़े आपने तो यह डिजीज कोजिंग पन छे गणा बदा डेडलियस डिजीज पन माइक्रो ओर्गेनिजम ना लिदे थाई छे एननी बीजी बाजु गणी बदी बेनिफिशियल इफेक्ट पन छे माइक्रो ओर्गेनिजम नी के ना वगर आपने अपनी लाइफ पोसिबल ना थी यह उपन क्या रेक अपने लागे एननी बेनिफिशियल इफेक्ट छोई तो सो माइक्रो ओर्गेनिजम आर वेरी पावर्फुल क्लियर दीश मश हीर वन कोट इस गीवन माइक्रोब स्पीक माइक्रो ओर्गेनिजम बोले छे के स्मोल और माइटी माइक्रो ओर्गेनिजम क्या वह होई स्मोल और माइटी होई यूज अज राइटली हमने साचीरी ते यूज करो इफ यू यूज अदर्वाइज वी विल सेंड यू तो दी अल्माइटी आपने जो एने सर्कीरते यूज नहीं करी सकी है तो आपने यी डेंजर मां मुखी देश है सो माइक्रो ओर्गिनिजम आर वेरी पावर्फूल ओर्गिनिजम सेम पन आपने कही सकी एनी घणी बधी बेनिफिशल इफेक्ट छे अने घणी बधी डेडलियस इफेक्ट पाँछे एक माइक्रो ओर्गिनिजम केटलू नानू माइक्रो साइज नू ओई तो पनी आखा एनिमल ने यूमन ने किल करवा माटे पन रिस्पोनसिबल होई सके सो माइक्रो ओर्गिनिजम गणा पावर्फूल होई छे एक एक एक्जामबल अत्यारे तम्हें लाइव जोवच्छो कोरोना वाईरस इट इस अलसो वन माइक्रो ओर्गिनिजम पने देस ना देस आखा बधा हला विनाई खाचे बधा ने आम ठप करी दिजा छे चयब करें एक नानाकडूम पावर्फूल औरगिनिजम एक्जे Clear and they are present everywhere in the nature. Nature मा दरेख जगे है microorganisms present छे. Okay, so this was all about the occurrence of the microorganism or distribution of the microorganism in nature. In our next lecture, we will discuss about the applied areas of microbiology. Okay, microbiology कया कया अलग अलग फिल्ड में अपलाई थाई छे. यहना विसे आपने discuss करी सू. Thank you so much students for watching this video and if you have any doubt then please ask in the comment box. Thank you.